उड़े जब जब जुल्फे मेरी, उड़े जब जब जुल्फे मेरी, कंवारियों का दिल मचले, अब बूढ़ों का भी दम निकले जिंद मेरी ये। और जब जांच किया है सोनी, वो जब जांच किया है सोनी, तो तेरे घर से हम निकले कि जख्म तो आएंगे मरहम नहीं आएगा, अब दर्द का लेने को कोई परचम नहीं आएगा। ऐ आंखें मेरी दोनों कुछ तुम ही बरस जाओ, लगता है कि बारिश का मौसम नहीं आएगा। मातृभूमि को नमन करते हैं। मेरे सामने वो लोग हैं जो वीराने को चमन करते हैं। <clears throat> ये किसान के बेटे ही नहीं, किसान के अभिभावक भी बैठे हैं जो खेतों की सेवा करते हैं और देश को अग्रणी बनाने में अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। जो पानी से नहाते हैं वो लिबास बदलते हैं, जो पसीने से नहाते हैं वो इतिहास बदलते हैं। <clears throat> इसलिए ये चकिया के लोग हैं। मैं तो चकिया में आया तो मैं चकाचौंध हो गया। मैंने कहा पहले तो चकिया बहुत चलाई जाती थी, इससे दाल ओल दर दिया जाता था, अब पूरा हम चकिए में आ गए, कहीं ये लोग हम ही के न दरी डाल रहे हैं कि ए भैया आप लोगों से बचे के बड़ा पर ये हमका अगर सही सही कविता न सुनाई तो आज हम ही के निपटाई देवा। आदरणीय संचालन कर रहे देश के श्रेष्ठ गीतकार बड़े भैया ईश्वर चंद्र त्रिपाठी भैया को चरणों में सादर नमन करते हैं। आदरणीय मनोज द्विवेदी मधुर भैया के चरणों में सादर नमन करते हैं। हम लोगों को जिन्होंने जोड़ा और जिन्होंने हम लोगों को कहीं का नहीं छोड़ा, स्वतंत्र श्रीवास्तव जी को बहुत प्रणाम करते हैं। <clears throat> ऐसा मैंने इसलिए कहा, उनके गीत के बाद ऐसा के दम है कि उनकी तरह गीत पढ़ दे, हम लोगों को कहीं का नहीं छोड़ा। अब हम का पढ़ी बतावा, कान के हम फोनो करत बा, इतना जरूरी आदमी ना है कि हमका कोई फोन कर दे भाई। ऐसा जी अब तुहार भौजी करी है करी है फोन करत हुई है, मगर कोई दे ये तो पैसा वैसा उधार उधार तो आज तक लिहे ना है, उतना कमाबे नहीं की है कि उधार देबो परी। ये जिंदगी उधार हो गए, माई पैदा की है नगद हो गए उधार, ये हमरे भैया कैसे हो सुधार। और वही में हो गए एगो लड़की से प्यार, तो और हो गए सरवा जीना दुश्वार। तो अम्बर भाई कहन चार लाइन।
<clears throat> दिल में सजा के प्यार का गमला चली गई, आँखों से करके अपने वो हमला चली गई। दो रोज मेरे गांव से बिजली ये क्या गई, वो मुझको छोड़ छाड़ के शिमला चली गई। बहुत बढ़िया, आपने ऐसा लग रहा है जैसे आप हमारा ही इंतजार कर रहे थे। सही बताओ थे, ये बाएं वाले मुझे बहुत चाहते, मेरे सब फैन बैठे हैं, ऐसे फैन हैं दिन रात अगर गड़बड़ा गया तो हमारा चैन लूट रहे हैं। चैन मतलब ये दिल का चैन, आप लोग सोने का चैन समझ गए होंगे। <clears throat> आप लोग बहुत बढ़िया सुने। और हमारे ये अपने poetic adda से अपने शशिकांत आने भाई उपस्थित हैं, जो मनोज द्विवेदी मधुर भैया के बड़े प्रिय हैं। और अपना छोटा भाई राहुल, ये राहुल भी यहाँ शूट कर रहा है। <clears throat> इसलिए यहाँ दो दो कवियत्रियाँ बैठी हैं। ये दो कवियत्रियाँ kavi sammelan में जैसे सब्जी में थोड़ी सी जावित्रियाँ पड़ जाती हैं तो रंग चेंज हो जाता है, और ऐसे जैसे बीच में हम फाट पड़े तो जैसे हड्डी में कबाब टाइप का हो जाता है, कबाब में हड्डी टाइप का। लेकिन कोई बात नहीं, आपका बड़ा प्रेम मिला, बड़ा स्नेह मिला। ऐसे बादशाह प्रेमी बैठे हैं और मैं प्रणाम करता हूँ आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे बड़े भाई बा, बा, बालादीन बेसहारा जी को बहुत प्रणाम करता हूँ, जो सबको सहारा दे रहे हैं उनको बेसहारा आप लोग कह रहे हैं। ऐसे व्यंग के हास्य व्यंग के छुहारा हैं कि एक बार अगर खा लीजिए तो समझ लीजिए ज़िंदगी भर आपको च्यवनप्राश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। <clears throat> ऐसे तो मैं बालेदीन भैया को छेड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, आइए देखते हैं। इसलिए कर रहा हूँ कि यहाँ बूढ़ों की संख्या बहुत दिखाई दे रही। मैंने इतना इतने बूढ़े किसी भी kavi sammelan में नहीं देखे। मैंने ऐसे लग रहा जैसे यहाँ सब लोग जवान होकर बूढ़े हो चुके हैं, अब जो है ये इन्हीं बूढ़ों को ही लोग जवान समझ रहे हैं। आप लोग भूतपूर्व जवान समझते हैं, क्योंकि चार पंक्तियां बालेदीन भैया संभाल लें, आपने अध्यक्ष जी के चरणों में रख रहे हैं कि बूढ़े हुए हैं जब से तो तेवर बदल गया, अरे बस हाथ फेरते हैं अगर दिल मचल गया, इनसे मोहब्बतों की उम्मीद न करना, ये वो जलेबियां हैं जिनका रस निकल गया। फिर भी इनको अगर दबाएंगे तेजी से तो रस फेंक देंगे। ये भी बूढ़े को आप कभी बूढ़ा मत समझिए, क्योंकि आदमी दिल से कभी बूढ़ा नहीं होता। सोना जमीन पे गिर जाए तो कूड़ा नहीं होता। भले ही मुंह के बत्तीसों दांत उखड़ जाएं, क्या अंदर चूसने के लिए मसूढ़ा नहीं होता। मैं चार पंक्तियां, ईश्वर भैया, अब मैं चार पंक्तियां मैं उन बूढ़ों के नाम दे रहा हूं जो मुझे दिखाई दे रहे हैं, जिनको लोग कमजोर समझते हैं, उन्हें हम अपने घर का बरगद समझते हैं, जिनकी छत्र छाया में बैठकर हम नौजवान अपनी जिंदगी के चैन की दो सांस ले सकते हैं, फैसले ले सकते हैं। एक बार इन बड़े बुजुर्गों के लिए एक जोरदार तालियां बजा दीजिए, क्योंकि बहुत बढ़िया। गरीबी में कई बच्चे पढ़ाई छोड़ देते हैं, मुसीबत देखकर भाई को भाई छोड़ देते हैं। अब बुजुर्गों का हमारे गांव में सम्मान इतना है कि बड़ों को देख छोटे चारपाई छोड़ देते हैं। ऐसे आप लोग इतना बढ़िया से सुन रहे हैं, चार पंक्तियां सुन लीजिए। इन इन बुजुर्गों के लिए मैं हंसने हंसाने के लिए चार पंक्तियां कह रहा हूं। भले हो जिसमें बूढ़ा दिल मगर रंगीला होता है, जवानी की तरह ये वक्त भी जोशीला होता है। हसीनों हल्के में हरगिज न लेना इन बुजुर्गों को, कि मिर्चा सूखने पर भी और जहरीला होता है। ऐसे तमाम जहरीले मिर्चे यहाँ बैठे हुए हैं। सर्द रात है और बहुत बढ़िया आप लोगों ने बहुत बढ़िया kavi sammelan जमा दिया। ऐसे लग रहा है जैसे चक, चकिया में आके आपने हमको ऐसा धकिया दिया कि अब हम जो है यहाँ अपना काम कर ले जाएंगे। वैसे भी हम जिस मंच पे रहते हैं आखिरी कवि के रूप में चुने जाते हैं। हमारी अवस्था अध्यक्ष से भी ज़्यादा गड़बड़ होती है। सही बताओ तो ऐसे मिथिलेश मिथिलेश गहमरी भैया बैठे हैं, इन्हें इनको इनको मैं बहुत प्रणाम करता हूँ। <clears throat> Mithilesh गहमरी भैया को मैं जब भी सुनता हूँ मुझे इनकी पंक्तियों से बहुत प्रेरणा मिलती है, क्योंकि असली कवि और मौलिक कवि <clears throat> इस देश में गिने चुने लोग हैं। आपने हमने ईश्वर चंद्र त्रिपाठी भैया की पूरी किताब पढ़ी और कैसे है सर सब्ज बागे मोहब्बत दिखाया गया, फिर तुम्हारी कसम ठीक चौराहे पर एक जिंदा मसीहा जलाया गया। ये मतलब कई साल पहले की ये रचना है। मैं तब तो बहुत छोटा था जब मैं मुझको याद थी ये पंक्तियाँ। अब मिथिलेश गहमरी की पंक्तियाँ याद याद थी कि शीश सुमन से बलबेदी की दामन भरने वालों की। पता नहीं यहाँ सुनाया कि नहीं सुनाया। नहीं सुनाया। बताओ, इतनी बढ़िया पंक्तियाँ आपने नहीं सुनाया। अब आप भूल जाएंगे, अगला कोई याद कर लेगा। मतलब व्यंग को पकड़िए थोड़ा सा। क्यों रुचि रुचि जी मतलब भाई बादशाह भैया आप पकड़िए। सच्ची सच्ची बात कह रहा हूँ, आप अगर कभी भूल गया तो कोई अगर याद कर लिया तो क्या होगा। इसलिए कवि को अपनी रचना याद रहनी चाहिए। अब उनकी रचना और हमको याद है तो फिर हमसे बचना। कहते हैं शीश सुमन से, मिथिलेश गहमरी ने ये पंक्ति आपको अगर सुनाई होती आप तालियों का अंबार खड़ा कर देते। <clears throat> ये पंक्तियां मैंने संचालन में एक जगह कोट किया भैया के नाम से, और तालियां वहां बजी। कहे अंबर जी बहुत बढ़िया आपने सुनाया, ये किस कवि की पंक्तियां हैं? मैंने कहा ये गाजीपुर के मिथिलेश गहमरी की पंक्तियां हैं। देश के लिए जो हो गया था शहीद, पूरी दुनिया बनी आज जिसका मुरीद, और जिसने तोड़े थे दुश्मन के पैटर्न टैंक, कितना जाबाज था मेरा अब्दुल हमीद। ऐसे ऐसे गाजीपुर की धरती, जहां का जहां का हर घर का बच्चा एक नौजवान सेना या है पुलिस में भर्ती, जहां की मिट्टी है उपजाऊ नहीं कोई खेत है परती, ये गाजीपुर की धरती, ये गाजीपुर की धरती। ऐसी धरती के लोग हैं। अब ये चकिया के लोग भी हैं, इसलिए आपका मैं बहुत स्वागत करता हूँ, सम्मान करता हूँ। और क्या कहता हूँ, अरे ना बजैबा ताली तो हमका कितना आखरी, हो ना बजैबा ताली तो हमका कितना आखरी, यही चकिया में रोज हम चरैबे बकरी। ये मेरी आवाज स्वतंत्र श्रीवास्तव से प्रभावित है, मैंने ये एक आवाज उनसे सीखी है। अरे ना बजैबा ताली तो हमका कितना आखरी, यही चकिया में रोज हम चरैबे बकरी। उल्टी भगवान का चलनिया कैसे सपरी, बोए खरबूजा तो जाने होई गए कैसे का करी।
ऐसे जोर से पकड़ी भैया आप सबका, तब आपसे काम बने। बहुत बढ़िया आपने सुना। ये कोई कविता नहीं है, कोई कहानी नहीं है, ये जनता सिर्फ मेरी दीवानी नहीं है। सभी कवि बैठे हैं, बहुत बढ़िया आपने सुना, बड़ा प्यार से सुना। इसलिए चार पंक्तियां, लोगों ने हमारी जुल्फों की चर्चा किया, हमने चार पंक्तियां उस पर खर्चा किया। वो उड़े जब जब जुल्फें मेरी। पहले तो रुचि अपना बाल वोल झटक पटक के आई तो सोची कि हम ही हम हैं, बाद में हम देखे झारत पहुँचे तो कहे ये तो यहो आएंगे, तो वो कहे आए थोड़ा कम है रुचि के। तो जब रुचि के कम है, पहले ईश्वर ईश्वर भैया भी इसी तरह बाल झाड़ते थे, बादशाह भी झाड़ते थे, और इन्हीं के आधा यह अंश हम लेके कुछ झाड़े पहुँचे। और जब हमार शादी भय वह बाल झाड़े तोहरे भौजी और हम बाल झाड़े, तो वो कहती है या तो तही रख ले या तो हम ही रख ले। भाई औरत है तो भाई बाल तो औरत ही रखेगी, हम कहे जाता ही रख ले। हम कहे वैसे तुम्हारे लिए बाल क्या है, मेरी जान गर्दन कटवा सकता हूँ। कहे नहीं बाल कटवा लो, गर्दन जब वक्त आए कि उस कटवा ले। हम जान गए हमको औरत रणचंडी मिली, हमको औरत रणचंडी मिली और न हमका चड्ढी मिली न हमका बंडी मिली। अब हम ऐसे घूमत है हर बार भैया बाल बच्चा की तरह। इतना बढ़िया सा आपने सुना, बड़ा प्यार से सुना। कहें कि जो है इतना बढ़िया कि उड़े जब, तब बहने रुचि से कहा, उड़े जब जब जुल्फे मेरी, उड़े जब जब जुल्फे मेरी, कंवारियों का दिल मचले, अब बूढ़ों का भी दम निकले जिंद मेरी ये। और जब जांच किया ए सोनी, वो जब जांच किया ए सोनी, तो तेरे घर से हम निकले। ये कविता नहीं है, मगर इससे आपकी मुंह की साइज बढ़ सकती है, ऐसा मुझे उम्मीद रहती है। अगर ज़्यादा देर तक फिर मुंह खुला रहता है तो कुछ गंभीर बातें कह के मुंह को अपनी जगह पर ले आते हैं जहां भगवान ने बनाया था। क्योंकि ज़्यादा देर तक ईश्वर भैया मुंह खुला रहने से उसके दिवंगत होने का डर बना रहता है। बगल वाला सोचता है ये गया, आज उसी लिए मुझ पे आती है उस पे दया। तब मैं चार पंक्तियां इस तरह पर फेंकता हूँ, इस तरह पढ़ता हूँ चार पंक्तियां। जब मैंने कुछ बूढ़ों के हाथ में सोटियां देखी तब मैंने पंक्तियां बनाई। ऊंचे पर्वत की ज्यों चोटियां मिल गईं, बूढ़े हाथों को जब सोटियां मिल गईं, मुझको ऐसा लगा कि सारा जग मिल गया, माँ के हाथों की जब रोटियां मिल गईं।
<clears throat> चार पंक्तियां। असली कवि वो है जो हवाई जहाज की सीढ़ियों से नहीं, चाय की दुकानों से निकलता है, वो असली कवि है। असली कवि के झोले में पहिए नहीं लगे होते। असली कवि के इर्द गिर्द चार लड़कियां भी नहीं रहती। असली कवि के कपड़े इस बात के लिए नहीं होते कि वो किसी के बोझ को न उठा सके। असली कवि वही है जो हर बात पर हर पल इसी समाज के लिए लड़े, इसी के लिए मरे। जरई न पावे बरई न पावे, जरई न पावे बरई न पावे, कौनो गलती करई न पावे। तनिका देखे रहा हो पंचो सड़वा खेतवा चरई न पावे। तनिका देखे रहा हो पंचो सड़वा खेतवा चरई न पावे। अब कुल औरत है सीता जैसी, कौनो रावण हरई न पावे। कुल औरत है सीता जैसी, कौनो रावण हरई न पावे। और, और, और देश के धन के लूट पाट के कौनो नेता धरई न पावे। देश के दौलत लूट पाट के कौनो नेता धरई न पावे। ई लव मैरिज का मैटर है, देखा शादी करई न पावे। यह है कुल बात। ये कविता नहीं तो मेरे मन ने कहा कि आओ बनाया जाए, ऐसे बन सकता है, और बन भी गया। मैंने चाय की दुकान से चार पंक्तियां निकाली, जहां ईश्वर भैया ने कहा कि यह कविता का मंच है, चुटकुलों का मंच नहीं। मुझे इस बात के समर्थन में हमेशा खड़ा रहना है कि कविता कविता होती है, हंसी मजाक कविता नहीं होती। तालियां एक बार हो जाएं। यह अपना चकिया कविता सुनता है, मनोज द्विवेदी मधुर के गीत सुनता है। मनोज द्विवेदी मधुर जैसे व्यवहार के धनी व्यक्ति जो सवेरे छह बजे पांच बजे उठ करके अपनी भैंस लगाते हैं, वो अपने को कभी नहीं लगाते। ऐसे व्यक्ति कभी नहीं लगाते अपने को। देखिए दो भाव निकला, आप लोग मजा नहीं ले पाए। वो अपने को कभी नहीं लगाते, ऐसे व्यक्ति भैंस लगाते हैं। ऐसे व्यक्ति जो भैंस लगाते हैं वो जिंदगी में ऐश करते हैं, क्योंकि इसी दूध का रबड़ी बनता, इसी दूध का खोवा, इसी दूध का रबड़ी बनता, इसी दूध का इसी दूध का खोवा। और रुपया पैसा पास रहे तो जाता घूमा गोवा। भैया बहुत बढ़िया आपने सुना। तो चार पंक्तियां मैंने चाय की दुकान से निकाली, ईश्वर भैया से प्रभावित होकर उनके मुक्तकों को सुना। तब चार पंक्तियां मनोज भैया ऐसे बन गई, चार पंक्तियां कि जख्म तो आएंगे। रुचि देखा, भैया जय श्री भैया, ये तो कहो जय श्री भाई हो कि नहीं तो राजश्री हो तो अब हम जो अब, कितना लोगों का खाते हैं। ये जयश्री हैं, मैं इनका बहुत प्रणाम करता हूँ। ये तो ऐतिहासिक नाम है, क्यों सर? पंकज प्रखर भैया बैठे हैं, आपका नाम बिल्कुल इतने सुंदर हैं कि इनका नाम जो है फिसल जाता है, इनका नाम फिसल जाता है। अब ये पंकज प्रखर भैया कैसे कहते हैं, लैला के जैसा तुम भी अंदाज दोगी क्या, मैं खड़ा हूँ चौराहे पे मुझे आवाज दोगी क्या, कि तेरा नाम धोखा रख दूं नाराज होगी क्या, जो भी देखेंगे रस्ते रा लूट जाएंगे, ये रंग जवानी वाले एक दिन छूट जाएंगे, गोरी हौले हौले चलन घुंघरू टूट जाएंगे। ये इसमें कहीं कुछ मिला होगा आपको। तब मैंने पंक्तियां पढ़ी कि जख्म तो आएंगे मरहम नहीं आएगा, अब दर्द का लेने को कोई परचम नहीं आएगा, ऐ आंखें मेरी दोनों कुछ तुम ही बरस जाओ, लगता है कि बारिश का मौसम नहीं आएगा। और चार पंक्तियां लोगों ने कहा ईश्वर भैया कि अंबर जी आप जहां थे वहीं रह गए, आपके साथ के लोग कहां कहां पहुंच गए। एक आदमी ने कहा वो दिल्ली वाला कभी कहां पहुंच गया। हमने कहा उसे जहां जाना था वो तो कहीं का नहीं पहुंचा, कहीं भी नहीं पहुंचा, ना आप में रहा, ना अपने स्टाफ में रहा, ना बाप में रहा, ना पानी में रहा, ना भाप में रहा, कहीं भी नहीं रहा। वो तो कथाकार हो गया। <laughs> वो तो कथाकार हो गया, क्योंकि कविता तो बेकार हो गया। सिर्फ चार पंक्तियां लिखकर कोई कवि नहीं बन सकता। ये अलग बात है कि रुपए का फ्लेवर कुछ ज्यादा बढ़ा देने से तुम्हारे तेवर बदल गए, मगर आज भी हमारे मंच पर वो कवि बैठे हैं जो तुम्हारे जैसे लोगों के गुरु बनना चाहते हैं और उनसे सीखो कविता कैसे होती है। कविता इसी गांव में जन्म लेती है, इसी मिट्टी में चांदी है, इसी मिट्टी में सोना है, इसी मिट्टी में हंसना है, इसी मिट्टी में रोना है। ये क्या है? ये कविता है, तुरंत जन्म ले रही कविता। ऐसा नहीं कि मैंने बनाया है। इसीलिए कहते हैं खेतों से जुदा होके मर जाएंगे रो रो के, सब सांड ये चर जाएंगे, थक जाएंगे बो बो के। ये कविता ने जन्म ले लिया। और कविता ने कैसे जन्म लिया?
कविता ने कैसे जन्म लिया? एक प्यार का नगमा है, जिंदगी भर का सदमा है, तू प्यार न कर मुझसे, मेरे सर दस मुकदमा है। कुछ पाकर खोना है, कुछ खो कर पाना है, इसमें ये निश्चित है कि मुझे जेल ही जाना है। खतरे में मोहब्बत है और बर्बाद जवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी दी के निशानी है। हथकड़ी लग गई प्यार में, मगर लड़के ने इश्क नहीं छोड़ा और कहता है, जिंदगी की न टूटे लड़ी, चाहे पहना दो तुम हथकड़ी। ओ मितवा लागे ना रे जियरा। वो लड़की है छत पे खड़ी, हमारी अम्मा से दस साल बड़ी, बस यही है बड़ी गड़बड़ी, प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी। ओ मितवा काटे ना रे कुतवा। क्योंकि प्यार में, इश्क में बहुत समस्याएं आ सकती है। मेरे सामने वो लोग बैठे हैं, मेरे पंकज भैया, पंकज प्रखर भैया, ऐसे राष्ट्र के प्रखर युवा शक्ति बैठी है जो अपनी कविताओं से देश के इन लोगों को जगाते हैं जो लोग सो गए होते हैं अंदर से बाहर तक। ऐसे वीर रस के ए वीर प्रसूता कवि हैं। इनका जन्म ही इसीलिए हुआ है कि इन्होंने राष्ट्र के लिए कलम उठाया। इतने प्रखर नाम लिखा है, ये सही में प्रखर हैं। ये पेशे से अध्यापक भी क्यों सर? गलत नहीं, सब अध्यापक हो गए, एक हमको छोड़कर बाकी सब पढ़ा रहे हैं। हम कुछ भी नहीं, हमको हमारी औरत पढ़ा दी, हमने शादी कर लिया, और शादी कर लिया तो बड़ी समस्याएं आ गई। अभी करवा चौथ पे हमने कहा करवा चौथ अब की हम रहेंगे, तुम इतने दिन से हमारी उम्र लंबी कर रही हो, हम एकदम लंबा हो जाएंगे तब रुकोगी। अब यहाँ इस साल से हम करवा चौथ मनाएंगे। तो अब तो बड़ी परेशानी हुई। कहने लगी मेला देखने जाऊंगी। चार पंक्तियां मैंने बनाया, अकेले मेला देखने जाएंगी सहेली के साथ, मैं नहीं जाऊंगा। मैंने चार पंक्तियां बना दी। ये ठेले पर सजा सब सेब केला कौन देखेगा, हमारे बिन तुम्हें बोलो अकेला कौन देखेगा। जो इतना सज संवर के मेले में जाओगी तुम जानम, तुम्हें मेले में सब देखेंगे, मेला कौन देखेगा। तब चार पंक्तियां उन्होंने फिर कही, किससे लैला मजनू के अब तो पुराने हो गए, चौधरी सपना के सब लड़के दीवाने हो गए, हाथ में चप्पल उठाकर बीबी ने मुझसे कहा, आपको पीटे हुए कितने जमाने हो गए। किससे? अब मेरे सामने कौन लोग बैठे हैं? आपसे मिलके हम सेंसिटिव हो गए, जितने खामोश थे एक्टिव हो गए। जब से भारत में आया कोरोना कहर, जो निगेटिव थे सब पॉजिटिव हो गए। और जब कोरोना आया, सबसे पहले मोदी के पास आया, फिर अमित शाह के पास आया, फिर केजरीवाल के पास आया, फिर सरवा हमारे पास आवा। और जब हमारे पास आवा, हमको सड़क पर घूमता हुआ देखा, बोला बाप रे बाप, हमारी तरह एक ही और कौन है। मैं तुमको छू लूं जिस्म तुम्हारा सोना हो जाए, आज तुम्हें एक बार गले से आज लगा लूं जानी, फिर इसके बाद भले ही मुझे कोरोना हो जाए। जब कोरोना हो गया तो उसके लक्षण हमारे में कैसे आए? पहले सर्दी हुई, फिर जुकाम हो गया, ये कोरोना मेरे चक्कर में बदनाम हो गया। मुझको वनवास चौदह दिनों का हुआ, अच्छा खासा था मैं झंडू बाम हो गया। लॉकडाउन में नाई मिले ही नहीं, बाल लंबे लंबे हुए आसाराम हो गया। ऑनलाइन अब सारा प्रोग्राम हो गया, फेसबुक what सबका ताम झाम हो गया। अब तो बच्चे किताबों से पढ़ते नहीं, आदमी इंटरनेट का गुलाम हो गया। ये कोरोना मेरे चक्कर में। चार पंक्तियां मैं जब पंकज प्रखर भाई का नाम लिया, मिथिलेश गहमरी भाई का नाम लिया, ये चार पंक्तियां मैंने ऐसे ही कह दी थी रोड पर, लिखी नहीं मैंने कही हैं। चार पंक्तियां सुन लीजिए, एक दो मिनट और रहेंगे, फिर अपने अध्यक्ष जी का पाठ करेंगे। समय बहुत हो गया है, भंडार बहुत है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि रात भर उगलते रहे फक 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 डीजल इंजन की तरह, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि आपकी भाभी ने कहा लगता है सांड सुधर जाएंगे। एक सांड सुन लिया, कहता है ये कहा किसने कि हम सुधर जाएंगे, होगा चारा जिधर हम उधर जाएंगे। आपकी बाईस में बाबा हैं सी एम बने, दुश्मनों के सभी खेत चर जाएंगे। तब हमने चार पंक्तियां बनाई देश के लिए। चार पंक्तियां सुन लीजिए, आपको बड़ा अच्छा लगेगा। <clears throat> कारवां जो है जवानी का न रुकने दूंगा, सामने आंखों के ये मुल्क न लुटने दूंगा। खाके भारत हम तेरे सर की कसम कहते हैं, मरते दम तक ये तिरंगा नहीं झुकने दूंगा। और चार पंक्तियां ऐसी कहा, करगिल के शहीदों की ये जागीर नहीं देंगे, करगिल के शहीदों की जागीर नहीं देंगे, हम जान तो दे देंगे कश्मीर नहीं देंगे। खाकर के तिरंगे की कहते हैं कसम यारों, कश्मीर तो क्या उसकी तस्वीर नहीं देंगे। चार पंक्तियों से विदा लेते हैं मित्रों। बहुत प्यार से सुना आपने, बहुत मन से सुना। कहते हैं कि जो है दिल से हर आदमी से जुड़ा कीजिए, देखकर दाएं बाएं मुड़ा कीजिए, और वक्त बर्बाद कर दे न तुमको कहीं, शोहरतों में न इतना उड़ा कीजिए। वक्त बर्बाद कर देना और, और बुरा हो वक्त तो पहचान चली जाती है, सर झुकाता हूँ तो ये शान चली जाती है। तुम जिसे खा के बहाते हो कूड़े कचरों में, इसी रोटी के लिए जान चली जाती है। अब किसान के बेटे बैठे हैं। असली हीरो तीन होते हैं, सरहद पे लड़ता हुआ जवान, खेतों में मेहनत कश किसान, और अपना घर का बोझ उठाने वाला पिता महान। ये दुनिया के तीन हैं भगवान। और इसी के साथ कहते हैं मित्रों, बहुत बहुत प्रणाम करते हैं, बहुत बहुत नमन करते हैं। इसीलिए कहते हैं, खुदा मुझको इतनी ऊंचाई न देना, खुदा मुझको इतनी ऊंचाई न दे कि जब देखूं नीचे दिखाई न दे। खुदा मुझको इतनी ऊंचाई न दे कि जब देखूं नीचे दिखाई न दे।
और ये कैसे है बेटे भला इस दौर के जो बीमार माँ को दवाई न दे। ये कैसे है बेटे भला इस, ये सब शेर ऐसे बन रहा है। शेर का बहुत कोनो जवाब नहीं। अब मोदी जी जो शेर ले आए, अगर देर हो जाए तो बिलार बन जाते, लेकिन वो उनको जल्दी से दूध वूध पिला के मजबूत बना दिया और वो गुर्राने लगे बहुत तेजी से। अब तो इस तरह से उसे मोदी जी को चाहिए यहाँ के शेरों का प्रयोग करें। हम लोग शेर है तो वही गुर्राते है कब वैसे, हम हमारे जैसे शेर का प्रयोग करें। एक बार दहाड़ दे तो दक्षिण अफ्रीका के घने जंगलों में तूफान आ जाए, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। मोदी जी हमारा साला पहले प्रेम वीर होते थे, पहले प्रेम वीर होते थे तो एंटी रोमियो लगा दिया योगी जी ने। अब अग्निवीर आ गए, अग्निवीर का फार्म बच्चों ने भर दिया, तो हमारा साला भी भर दिया, लंबाई छोटी। हमने कहा तुम क्यों भर दिए, तुम्हें तो लोग चाइना वाला समझ के मार देंगे। उसने फार्म वापस ले लिया। तो ऐसे ऐसे लोग पड़े हैं, बहुत बढ़िया, बड़े प्रेम से आपने सुना। ये लोगों ने कहा, आपकी भाभी ने कहा मेरे ऊपर कुछ नहीं कहा। मैंने चार पंक्तियां बनाई, हंसने हंसाने के लिए विदा लेते हैं। कहते हैं उन्हें उन्होंने कहा मेरे ऊपर कुछ नहीं बनाया। मैंने चार पंक्तियां, चार छह पंक्तियां कही हंसने हंसाने के लिए। कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, जिनको मोतिया बिंदु हुआ है वो भी तुमको झांके, वो भी तुमको झांके, उनको हो गया तुमसे प्यार, कुदरत ने बनाया होगा दोपहर में तुम्हें मेरे यार। तेरी नजर झुके तो शाम ढले, तेरी नजर उठे तो सुबह चले, तेरा नेचर कितना हेल्पी और सब लेते हैं तेरी सेल्फी, और तेरे ऊपर कितना जचता ये पंजाबी सलवार, कुदरत ने बनाया होगा दोपहर में तुम्हें मेरे यार। और उसी में एक तरफा इश्क हो गया, लड़का और छत पे लड़की, मगर गलतफहमी है, लड़की को कोई प्रेम नहीं है। इश्क जब एक तरफ हो तो सजा देता है और जब दोनों तरफ हो तब मजा देता है। मगर ऐसा बात नहीं रहा, लड़के को गलतफहमी हो गई तो कैसे कहता है, ऊपर गोरी का मकान हाय हाय रे, बुला रहा है उतना ना बा, ऊपर गोरी का मकान हाय हाय रे, और और उतना ना है, ऊपर गोरी का मकान हाय हाय रे, हो ऊपर गोरी का मकान, नीचे फूलों की दुकान, मुझसे मिले मेरी जान, तेरा हो जाए एहसान, मेरा बढ़ जाए सम्मान, तेरे बाबू हैं प्रधान, तेरे भैया हैं दीवान, हाय हाय रे। ऐसे में कैसे प्यार करूंगा, वहीं आना पुलिया के नीचे तेरा इंतजार करूंगा, तुम्ही से मैं प्यार करूंगा। हो मैंने दिल ये तुम्ही को दिया है और नंबर बगल से लिया है। सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, कहाँ हो मेरी जान मैं तो पुलिया के नीचे आ गई। सात समुंदर। तब कहन चलते चलते धुकुर धाय धुकुर धाय आनर पीसे कुकुर खाए, धुकुर धाय धुकुर धाय आनर पीसे कुकुर खाए। मोदी योगी दुनो परानी रबड़ी काटे दोना में, ठोकत ठोकत खटिया टूट गए खटमल दास बिछौना में। साधु सन्यासी अब गाड़ी में बैठ के बोली है हाय हाय धुकुर धाय धुकुर धाय आनर पीसे कुकुर खाए। लड़की जियो के सिम लेकर बा घूम रही है बागी में, बहू व बेटवा अलगे हुई के रोटी से कै आगी में। माई बाप दुआरे बैठ के खोक रहे हैं खाए खाए धुकुर दाए धुकुर दाए आनर पीसे कुकुर खाए। जे तो से कुछ तगड़ा होए जे तो से कुछ जबरा होए, ओ से कभी भिड़े ना भाई जे रंग से चित कबरा होए। ओ से सीधे साधे बोले जिन बोले तय आए बाएं धुकुर धाए धुकुर धाए आनर पीसे कुकुर खाए, अनर पीसे कुकुर खाए। कहते ईश्वर चंद्र भैया अंबर जैसा कौन यहाँ, कहते मनोज मधुर भैया अंबर जैसा कौन यहाँ, कहते स्वतंत्र भैया अपने अंबर जैसा कौन यहाँ, कहते बालादीन सारा अंबर जैसा कौन यहाँ, कहते मेरे कवि मित्र सब अंबर जैसा कौन यहाँ, कहता मेरा पूरा चकिया अंबर जैसा कौन यहाँ। मेरी कविता सुन कर के रह जाए न कोई मौन यहाँ। बड़े गजब के कवि हैं हम यह बोली निकरे टाए टाए धुकुर धाए धुकुर, क्लैपिंग से तालियों से, धुकुर धाए धुकुर धाए आनर पीसे कुकुर खाए। बड़े गजब के मिले श्रोता, हम हैं चिरैया आप हैं खोता। kavi sammelan सफल हो गया चलो लगा लें इसमें गोता। मेरी कविता खत्म हो गई अब सब अपने घर को जाएं। धुकुर धाए धुकुर।